emiway bantai कौन है? emiway bantai एक पॉपुलर यूट्यूब स्टार और रैपर है। भारत के सर्वश्रेष्ठ रैपर में गिने जाते हैं। यूट्यूब पर इनकी पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा है कि इनके सभी रैप ट्रेंडिंग में रहते हैं। इस वीडियो में emiway bantai का जीवन परिचय, उम्र, परिवार, गर्लफ्रेंड और म्यूजिक करियर का विवरण करेंगे। emiway bantai उम्र और प्रारंभिक जीवन। emiway bantai का जन्म तेरह नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे कर्नाटक, भारत की एक मिडिल क्लास फैमिली में हुआ था। इनका रियल नेम बिलाल शेख है, लेकिन ज्यादातर लोग इन्हें emiway bantai नाम से जानते हैं। एमीवे की प्रारंभिक शिक्षा मुंबई से ही पूरी हुई। एमीवे पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। दसवीं कक्षा तक वो बहुत अच्छे अंकों से पास होते थे और वे बड़े होकर डॉक्टर बनना चाहते थे। लेकिन ग्यारहवीं कक्षा बटाई को रैप का ऐसा नशा छाया कि उन्होंने अपना पूरा ध्यान रैप में ही लगाना शुरू कर दिया। emiway bantai की पढ़ाई पर बहुत बुरा असर हुआ और वो बारहवीं कक्षा में फेल हो गए। फिर बंटाई ने पढ़ाई को यही छोड़कर रैप को ही अपना कैरियर बना लिया। वास्तविक नाम बिलाल शेख, उपनाम emiway bantai और शाहरुख शेख। व्यापार पेशा हिप हॉप गायक, रैपर, लेखक, एडिटर, म्यूजिक कंपोजर, डांसर और डायरेक्टर। पहचान मचाएंगे गीत। चौबीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस। जन्म की तारीख तेरह नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे। आयु दो हज़ार इक्कीस तक छब्बीस वर्ष। जन्मस्थल बेंगलुरु, कर्नाटक, भारत। राष्ट्रीयता भारतीय। वर्तमान घर का पता मुंबई, महाराष्ट्र, भारत। धर्म जाति मुसलमान। emiway bantai ने अपने करियर की शुरुआत दो हज़ार तेरह में की थी। इनके कई दोस्तों में इनको रैप लिखने के लिए प्रोत्साहित भी किया। एमीवे ने अपना पहला रैप ग्लिंट लॉक नाम से रिलीज किया। हालांकि पहली वीडियो से ये कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। हार नहीं मानी और काफी मेहनत शुरू कर दी। पहले बटाई अंग्रेजी भाषा में रैप लिखते थे, लेकिन अपनी पिता की सलाह मानकर इन्होंने दो हज़ार चौदह में अपना हिंदी रैप और बटाई रिलीज किया, जो लोगों द्वारा काफी पसंद किया गया और emiway bantai ने जल्द ही यूट्यूब पर दो मिलियन व्यू कंप्लीट कर लिए। emiway bantai की मेहनत और रैप के प्रति जुनून का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि जिस हार्ड रॉक कैफे में कभी वो सहायक के रूप में काम किया करते थे, दो हज़ार सोलह में उन्हें उसी कैफे से ऐसा कुछ शूट है के लिए रेडियो सिटी फ्रीडम अवार्ड मिला। दो हज़ार उन्नीस में बटाई ने बॉलीवुड में गली बॉय से कदम रखा। पहली गीत ब्लिंक लॉक दो हज़ार तेरह, हिंदी गीत और बटाई दो हज़ार चौदह, बॉलीवुड डेब्यू असली हिप हॉप गली बॉय फिल्म दो हज़ार उन्नीस, अवार्ड और अचीवमेंट्स दो हज़ार सोलह में रेडियो सिटी फ्रीडम अवार्ड। ऐसा कुछ शॉर्ट नहीं है दो हज़ार सोलह गीत के लिए। यूट्यूब चैनल का नाम emiway bantai। चैनल की शुरुआत चार मई दो हज़ार तेरह। वीडियो की संख्या दो हज़ार बीस एक सौ पैंतीस वीडियोज। सब्सक्राइबर की संख्या दो हज़ार बीस बारह million. Career debut Gully Boy film दो हज़ार उन्नीस। शौक फुटबॉल खेलना, डांस करना और गाने सुनना। emiway bantai के कद काठी की बात करें तो लंबाई पाँच फुट सात इंच, वजन साठ किलोग्राम और शरीर का रंग श्यामला है। वहीं आंखों का रंग गहरा भूरा और बालों का रंग काला है। वह बेहद फिट हैं। लंबाई पाँच फुट सात इंच, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, एक सतहत्तर मीटर, वजन लगभग साठ किलोग्राम, एक सौ बत्तीस एल बी एस पाउंड, छाती का साइज अड़तीस इंच, कमर तीस इंच, बाइसेप्स बारह इंच, आंखों का रंग गहरा भूरा, बालों का रंग काला। उन्होंने एल एच एस मुंबई से प्रारंभिक पढ़ाई की है। बचपन से ही एमीवे का सपना एक बड़े रैपर बनना था, इसलिए ग्यारह स्टैंडर्ड की और कॉलेज ड्रॉप आउट कर दिया था। School L H S Mumbai college नहीं है। शैक्षिक योग्यता ग्यारहवीं पास। emiway bantai का बहुत हार्ड गाना हर किसी का फेवरेट है, खासकर के लड़कियां इस गाने की दीवानी हैं। लेकिन एमीवे अपने करियर पर फोकस करते हैं, इसीलिए उनका स्टेटस सिंगल ही दिख रहा है। उनके माता पिता के बारे में जानकारी नहीं है और उन्होंने अब तक शादी भी नहीं किया है। अन्य जानकारी मिलने पर इसे तुरंत अपडेट करेंगे। वैवाहिक स्थिति अविवाहित, गर्लफ्रेंड अफेयर, सिंगल। मां का नाम जल्द अपडेट करेंगे। पिता का नाम जल्द अपडेट करेंगे। दाल चावल के साथ पापड़ फेवरेट डिश है। वहीं रणवीर सिंह के गली बॉय में काम करते करते फैन हो गए। शाहरुख खान की फिल्म उन्हें पसंद है। इसके अलावा जैकलिन और आलिया भट्ट उनकी फेवरेट अभिनेत्री है। दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और कुछ कुछ होता है फेवरेट फिल्मों की लिस्ट में आती है। संगीतकार अरिजीत सिंह और आतिफ असलम से इंस्पायरर हैं।
emiway bantai ने एमिनेम, एनएफ और टोकन से रैप करना सीखा है। वे इनसे प्रेरित हैं। खाना दाल चावल के साथ पापड़ अभिनेता रणबीर सिंह, शाहरुख खान, संजय दत्त, अल्लू अर्जुन और सलमान खान, अभिनेत्री आलिया भट्ट, जैकलिन फर्नांडीस और कीर्ति सुरेश। फिल्म कुछ कुछ होता है और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी रंग काला और सफेद, संगीतकार बटा बैंड आतिफ असलम और अरिजीत सिंह, रैपर एमिनेम। जगह मुंबई और बेंगलुरु। यूट्यूबर्स कैरी मिनाती। आपको बता दें एमीवे भारत के दस सबसे मशहूर यूट्यूबर्स में शामिल हैं। उनके तकरीबन बारह मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइब हैं। कमाई का स्रोत music video, sponsorship, live concert और यूट्यूब है। emiway bantai तकरीबन दस लाख रुपए प्रति महीने कमाते हैं, जबकि एक करोड़ रुपए के आसपास नेट वर्थ है। कुल संपत्ति एक करोड़ रुपए, फीस दस लाख रुपए तकरीबन प्रति लाइव कंसर्ट, मासिक आय दस लाख रुपए तकरीबन प्रति माह, बाइक, स्कूटी और हीरो होंडा स्प्लेंडर। emiway bantai का विवादों से भी गहरा नाता है। इनके और मशहूर रैपर रफ्तार के बीच कोल्ड वॉर के बारे में तो आप सभी ने जरूर सुना होगा। अभी बीते दिनों में बटाई ने आने गाने समझ में आया क्या से रैपर रफ्तार पर कटाक्ष किया था और इनका ये सॉन्ग काफी फेमस भी हुआ था, जिसका बाद में जवाब देते हुए रफ्तार ने शेख चिल्ली सॉन्ग रिलीज किया था। emiway bantai की सोशल मीडिया में काफी पॉपुलैरिटी है। इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इनके यूट्यूब पर सब्सक्राइब देखकर ही पता लगा सकते हैं। इनके यूट्यूब पर ग्यारह सात मिलियन से अधिक सब्सक्राइब है। emiway bantai का अपना एक निजी स्टूडियो भी है, बटाई दा स्टूडियो नाम से, जहां वह अपने रैप की कंपोजिंग करते हैं। Instagram I D Emiway Bantai, Twitter I D इन्हें, Facebook I D Emiway Bantai, YouTube Emiway Bantai. इनके पिता चाहते थे कि वे एक डॉक्टर बने। उनके परिवार वाले शाहरुख खान के बड़े फैन हैं और घर पर emiway bantai को भी शाहरुख शेख कहकर बुलाते हैं। उन्होंने अपना नाम एमीवे और लील वेन के कॉम्बिनेशन में रखा है, जैसे कि एमी और वे। emiway bantai का जन्म एक साधारण मुस्लिम परिवार में हुआ था। शुरुआती दिनों में वह हार्ड रॉक कैफे में बतौर सिंगर और रैपर परफॉर्म करते थे, जहां से कुछ पैसे मिल जाते थे। इसी तरह जगह-जगह परफॉर्म करने के बाद उन्हें रेडियो सिटी फ्रीडम अवार्ड मिला था। रफ्तार और emiway bantai के विवादों की चर्चा तो हर जगह थी।
लेकिन क्या आपको पता है कि दो हज़ार सत्रह में उन्होंने एक साथ काम किया था और उस गीत का नाम सड़क था। दो हज़ार उन्नीस इनके लिए सबसे अच्छा रहा क्योंकि गली बॉय का गीत लोकप्रिय हुआ। इसके अलावा मचाएंगे गाना हर जगह वायरल था। आज खुद का म्यूजिक स्टूडियो है। वहीं popular Indian reality show India's Got Talent में भी देख चुके हैं।